Hi everyone, welcome to JKSSB ADDA 614 YouTube channel and application. So आज हम यहाँ पे एक टॉपिक लेके आए हैं जो कि JKSSB का एक क्वेश्चन इसमें से आता ही आता है, that is important waterfalls in Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir के अंदर जितने भी यहाँ पे वाटरफॉल बनेंगे वो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ इस वीडियो के अंदर आपको एक मेजर क्रॉप्स भी आपको मिलेगी with the help of trick हम करेंगे। बट सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम वाटरफॉल करेंगे कि हमारे यहाँ पे कितने यहाँ पे वाटरफॉल हैं, ठीक है, कौन कौन सा हमारे इम्पोर्टेंट होगा। ऐसे वाटरफॉल जो है वो बहुत सारे हैं, बट हमारी जो एग्ज़ाम के अंदर इम्पोर्टेंट चार पांच ही हमसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात करता हूँ तो सबसे पहला वाटरफॉल आता है आहरबल वाटरफॉल, ठीक है। अब ये आहरबल वाटरफॉल जो है ना, आपको इसमें से दो चार चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक तो हम इस वाटरफॉल को यहाँ पे नाइग्रा वाटरफॉल भी यहाँ पे बोलते हैं ऑफ कश्मीर, ठीक है। एक चीज़ आपको ये इंपॉर्टेंट रखनी है और दूसरा देखना है कि कौन सा वाटरफॉल कौन सी डिस्ट्रिक्ट के अंदर लाई करता है। तो ये आपके Noorabad area in district Kulgam के अंदर ये यहाँ पे लाई करता है। सो अगर मैं क्वेश्चन डायरेक्ट पूछूं तो आहरबल वाटरफॉल कहाँ पे है, कुलगाम डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, ठीक है। और ये कौन से रिवर के ऊपर, it is located on Vishu river, ठीक है, विशु रिवर। और विशु रिवर कौन सी ट्रिब्यूटरी है, झेलम की ट्रिब्यूटरी है यहाँ पे, ठीक है। और इसका यो अगर मैं बात करता हूँ आगरवल यो आहरबल यो वाटरफॉल है, इसका पानी का ओरिजिन कहाँ से आता है, तो that is spring called Kosernag, ठीक है, कोसेरनाग से यहाँ पे इसका ओरिजिन होता है। अब दूसरा देख लेते हैं, दूसरा है तुम्हारा यहाँ पे नूरी चाम, ठीक है। ये नूरी चंबा भी हम इसको बोल सकते हैं कि आप लोकल लैंग्वेज के अंदर जो बच्चे हैं वो नूरी चंबा बोलते हैं, that is Noori Chamb, C H A M B Chamb है यहाँ पे, ठीक है। और ये चाम का मतलब होता है हमारे इधर वाटरफॉल, ठीक है। चाम का मतलब क्या होता है, लोकल टर्मिनोलॉजी है ये वाटरफॉल जिसको हम बोलते हैं। तो देखो भाई ये नूरी चाम जो है ना, ये फेमस क्यों थी, नूर जहाँ जो कि वाइफ थी किसकी, जहांगीर की वाइफ थी ये, ठीक है। और उसी के नाम पे <coughs> सॉरी <coughs> और उसी के नाम पे ही ये आपका वाटरफॉल बना है, ठीक है। It is located near hill village of Brahmagala below Pir Panjal pass, या पीर पंजल पास पीर की गली भी आप इसको बोल सकते हैं, इंपॉर्टेंट है पीर की गली। और ये है कहाँ पे, पुंछ डिस्ट्रिक्ट के अंदर। तो याद रखना नूरी चाम यो आपका वाटरफॉल है, ये है पुंछ के अंदर और ये आपसे पूछा भी गया था, ठीक है। और अगर मैं बात करता हूँ तो it is the second largest plunge waterfall, ठीक है, ये सेकंड लार्जेस्ट प्लंग वाटरफॉल है यहाँ पे, ठीक है। पूरा डिटेल के अंदर हम बाद में पढ़ेंगे, अभी जो जिनका कल पेपर है उनके लिए शॉर्ट नोट्स मैंने बनाए हुए हैं, ठीक है।
सो नेक्स्ट है हमारा नंदीशोल वाटरफॉल। अब नंदीशोल वाटरफॉल जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? 12 kilometre from the Loran village, ठीक है। लोरान विलेज से 12 किलोमीटर दूर है। और डिस्ट्रिक्ट की बात करूँ तो डिस्ट्रिक्ट है पुंछ, ठीक है। ये नंदीशोल आपका वाटरफॉल है, ये भी कहाँ पे है? पुंछ के अंदर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। अब इसका जो पानी है, ठीक है, ओरिजिन जो है, ठीक है, वो कहाँ पे बनता है? पीर पंचाल, ठीक है, पीर पंजाल नहीं, Pir Panchal and fall on glacier, ठीक है। और इसकी हाइट की बात करें तो ये 150 फीट का है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे हमारा ये नेक्स्ट कौन सा हमारा, ठीक है। सो ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कोकेरनाग वाटरफॉल, ठीक है। ये कोकरनाग वाटरफॉल या कोकेरनाग वाटरफॉल जो भी तुम लोग बोलते हो, तो देखो भाई ये ये वाटरफॉल जो है ना, ये एक्चुअली ये कोकेरनाग है, ये एक्चुअली एक टाउन है, ठीक है। कहाँ पे है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट के अंदर? अनंतनाग के अंदर। तो that is अगर कोकेरनाग वाटरफॉल पूछे तो वो भी कौन सी डिस्ट्रिक्ट के अंदर आ जाएगा? अनंतनाग के अंदर आ जाएगा। और I think ये एक क्वेश्चन है तुम्हारे लिए कि सबसे ज़्यादा ये कैनाल सिस्टम है, सबसे ज़्यादा कैनाल है वो कहाँ पर है, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। सो, अगर मैं बात करूँ कोकेरनाग तो यह that is आपकी it is the largest fresh water spring in Kashmir valley. ये लार्जेस्ट फ्रेश वाटर स्प्रिंग है कश्मीर का वैली का, that is वो अनंतनाग के अंदर। और अनंतनाग के कौन है तुम्हारा? कोकेरनाग, ठीक है। It is named as पाप अशुद्धनाथ, ठीक है, पाप अशुधननाथ, ठीक है, यहाँ बोल सकते हैं पाप शुधननाथ, ठीक है। जिसका अगर हम मतलब देखें तो जिसका अगर हम मतलब देखें तो वो होता है तुम्हारा यहाँ पे cleaner of science, cleaner of science, ठीक है। तो यहाँ पे एक मुझे ये मैं फर्स्ट टाइम ऐसे मोबाइल में वीडियो बना रहा हूँ, सो मुझे पेन यूज़ करना नहीं आ रहा इसके अंदर, ठीक है, सॉरी। नेक्स्ट जो आता है तुम्हारा वो आता है बाबा सिद्ध वाटरफॉल या बाबा सियार बाबा, ठीक है। ये सियार बाबा आप देखा होगा, तो ये नाम सुनते ही तुम्हें यहाँ पे एक वर्ड याद आ रहा होगा, रियासी, ठीक है। इस नाम को सुनते ही तुम्हें याद आ रहा है रियासी। तो it is located on Chenab river in Reasi district. तो ये कहाँ पे है? यहाँ पे सियार बाबा, ये जो वाटरफॉल है ये तुम्हारा चिनाब रिवर के ऊपर है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट के अंदर? रियासी डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ठीक है। और इसकी जो हाइट है वो फोर डबल सिक्स मीटर हाइट है इसकी, ठीक है। ये हमारे नॉर्थ में से जितने भी बड़े वाटरफॉल हैं उनमें से एक ये भी है बाबा सिद्ध वाटरफॉल या सियार बाबा, ठीक है। तो one of the biggest waterfall in north India near the Siyar Baba temple. और ये कहाँ पे है? सियार बाबा टेम्पल है, उसी के पास में यहाँ पे। तो विलेज की बात करूँ तो यहाँ पे कोटला विलेज है यहाँ पे, ठीक है।
सो नेक्स्ट भी हमारा इम्पोर्टेंट है बाबा धनसर वाटरफॉल, ये भी इम्पोर्टेंट है बाबा धनसर वाटरफॉल। अगर बात करूँ मैं धनसर की यहाँ पे, तो ये धनसर जो है ना, ये बाबा धनसर, ये यहाँ पे सन थे किसके, वासुदेवा के, वासुदेवा के ये यहाँ पे बेटे थे, ठीक है। एक्चुअली यहाँ पे एक बहुत सारी यहाँ पे कहानी है कि यहाँ पे कि रियासी डिस्ट्रिक्ट के अंदर यहाँ पे यो ये है ना, ये वाला विलेज, ठीक है, विलेज करकुआ, यहाँ पे एक डिमोन रहता था, ठीक है। यो यहाँ पे यहाँ पे लोगों को बहुत यहाँ पे क्या करता था, तंग करता था। सो यहाँ पे जो बाबा धनसर थे उन्होंने यहाँ पे पूजा की थी यहाँ पे लॉर्ड शिवा की। तो लॉर्ड शिवा ने यहाँ पे आके फिर उनको यहाँ पे डिमोन को यहाँ पे मार दिया और इन यो पीपल से जिनको तंग करता था उनको यहाँ पे फ्री करवा दिया उनसे, ठीक है। तो ये एक होली प्लेस है, ठीक है, किनकी, बाबा धनसर की, जो कि लोकेटेड है करुआ झील पॉन्ड नियर विलेज करुआ, ठीक है। करुआ एक विलेज है जो कि कहाँ पे है, 17 kilometre from Reasi towards Katra. जब हम कटरा से आते हैं, ठीक है, रियासी से चलते हैं कटरा की तरफ, तो ये सतारह किलोमीटर है रियासी से, ठीक है। और ये तुम्हें सीधे पूछेगा बाबा धनसर वाटरफॉल कहाँ पे है, तो रियासी डिस्ट्रिक्ट बस। अगर पूछे कौन सा विलेज है तो Karua, K A R U A, Karua village, ठीक है। तो ये एक आपसे क्वेश्चन बन सकता है। और अगला बात कर रहा हूँ तो अगला यहाँ पे नूर खा वाटरफॉल, तो ये मैंने नेट से ही ढूंढे थे यहाँ पे इंपॉर्टेंट वाटरफॉल यहाँ पे। तो नूर खा वाटरफॉल की बात करें तो ये कौन सी लोकेशन है यहाँ पे, बारामूला के अंदर है, याद रखना क्वेश्चन बन सकता है। फिर आता है तुम्हारा द्रंग वाटरफॉल, द्रंग वाटरफॉल या फ्रोजन वाटरफॉल ऑफ द्रंग, ठीक है। एक्चुअली द्रंग एक यहाँ पे टाउन है, विलेज है, ठीक है, नियर तंग क्या लिखा है ये, तंगमर्ग, तंगमर्ग तहसील है यहाँ पे, किसकी, गुलमर्ग की यहाँ पे। तो that is अगर मैं पूछूंगा फ्रोज़न वाटरफॉल या द्रंग वाटरफॉल तो वो कहाँ पे आ जाएगा, वो आ जाएगा गुलमर्ग के अंदर आ जाएगा, ठीक है। तो कोई तहसील पूछ ले तो तंगमर्ग तहसील इसकी आ जाएगी। सो ये इंपॉर्टेंट वाटरफॉल्स यो थे, यो मैंने आपके लिए लेके आया था। तो अगले चलेंगे टॉपिक के ऊपर जो कि हमारा है यहाँ पे इम्पोर्टेंट यहाँ पे क्रॉप्स वाला, ठीक है। और क्रॉप्स जो है ना, क्रॉप्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है तुम्हारे एग्ज़ाम के लिए। तो इसका यार मैंने एक सिंपल सा एक ट्रिक बना के रखा हुआ तुम्हारे लिए, ठीक है। क्या बात है तुम्हें वो अच्छी लगे ट्रिक, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ क्रॉप्स, ठीक है, क्रॉप्स की, रबी और खरीफ क्रॉप्स की, तो सबसे पहले मैं चलता हूँ खरीफ क्रॉप्स के ऊपर, ठीक है। तो खरीफ क्रॉप्स की आपने ट्रिक याद रखनी है कि आजकल तो आपको पता है कि जो बीजेपी के जो मंत्री हैं वो बड़े शारे हैं, तो बीजेपी सबसे पहले आ जाएगा और बीजेपी का यहाँ पे सीएम है, ठीक है। और ये एसआरएम एक यहाँ पे कॉलेज है ये, ठीक है, एस आर एम एक कॉलेज है और ये जी एस टी यहाँ पे किनके टाइम लगा था, बीजेपी के टाइम में लगा था। तो बस यहाँ से ही एक ट्रिक बन जाती है BJP C M S R M G S T, ठीक है। तो ये सारे के सारे खरीफ क्रॉप्स है। बी से मतलब बाजरा, ठीक है, जे से मतलब ज्वार, ठीक है, पी से मतलब पल्स। तो बीजेपी कंप्लीट होगी, बी से बाजरा, जे से ज्वार, आ पी से पल्स, सी से कॉटन हो जाएगा, ठीक है, एम से मेज़ हो जाएगा, ठीक है, एस से तुम्हारा सोयाबीन हो जाएगा, आर से तुम्हारा राइस हो जाएगा, एम से तुम्हारा मिलेट्स हो जाएगा, that is C M, C M. तो कॉटन और मेज़ ये कौन सी क्रॉप है, खरीफ क्रॉप्स है। तो S R M soybean, millets और राइस, तो ये कौन सी, ये भी खरीफ क्रॉप है। फिर तुम्हारा बचा जी एस टी, ये भी इंपॉर्टेंट है तुम्हारा। जी से बन जाता है ग्राउंड नट, एस से बन जाता है शुगर केन, टी से बन जाता है टर्मरिक, ठीक है, जिसको आप हल्दी बोल सकते हो। तो ये सारे के सारे कौन सी हैं, ये सारी की सारी खरीफ क्रॉप्स हैं तुम्हारी, ठीक है। और अगर मैं इनकी बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो खरीफ क्रॉप्स को हम यहाँ पे, खरीफ एक अरबिक वर्ड है यहाँ पे जिसका नाम होता है आटम, ठीक है। ये कब उगाई जाती है, जून मंथ में, और इसको कब काटा जाता है, अक्टूबर मंथ के अंदर, ठीक है। और हम खरीफ क्रॉप्स को हम मानसून क्रॉप्स भी हम बोलते हैं, ठीक है। जो अहर है ये भी तुम्हारी कौन सी यहाँ पे खरीफ क्रॉप्स है, यहाँ पे राइस भी तुम्हारी खरीफ क्रॉप्स है। और ये सीधे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर तुम्हारे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ठीक है, तुम्हारी आती है क्वेश्चन क्या है, रबी क्रॉप्स, ठीक है। रबी क्रॉप्स जो है ना, ये भी एक अरबिक वर्ड है और इसका मतलब होता है स्प्रिंग, ठीक है। उसका मतलब क्या था, ऑटम, और इसका मतलब होता है स्प्रिंग, ठीक है। तो अगर बात करें इसकी ट्रिक की बात करूं, ठीक है, तो सबसे पहले मैं देख लेता हूं कि इसको सोन कब करते हैं। तो सोन ही होती है नवंबर मंथ के अंदर और हार्वेस्ट होती है मार्च मंथ के अंदर, और इसको हम यहाँ पे विंटर क्रॉप्स बोलते हैं, ठीक है। अब देखो, जैसे कि आपको पता है cop got B M W, sorry यार ये क्या हो गया, एक सेकेंड रुकिए जरा, ठीक है। कॉप गॉट बी एम डब्ल्यू, जो कॉप्स होते हैं उनको बी एम डब्ल्यू मिलती है बाहर, हमारे इंडिया में तो बी एम डब्ल्यू मिलेगी नहीं, ठीक है। अब देखो C O P cop, G O T got, B M W, अब यहाँ से ही हम एक ट्रिक निकाल के ले आएंगे इसके लिए, ठीक है। और वो देखो कैसे बनेगी यहाँ पे ट्रिक, ठीक है। एक छोटा सा करने दो मुझे यहाँ पे ताकि पूरा आपको समझ आ जाए। अब देखो सी ओ पी, तो पहले तीन आ गए यहाँ पे, चिक पी, ठीक है, ओट्स, पोटैटो, जी से ग्राम, ओ से ऑनियन, टी से टमाटो, बी से बार्ले, एम से मस्टर्ड, डब्ल्यू से वीट, तो होगी हमारी सी ओ पी, ठीक है। यहाँ से बन के पहले तीन पेयर। फिर जी ओ टी, जी से तुम्हारा होता है ग्राम, ओ से तुम्हारा हो जाएगा ऑनियन, ठीक है, और टी से तुम्हारा हो जाएगा टमाटो, बी से तुम्हारा हो जाएगा बार्ले, ठीक है, एम से तुम्हारा हो जाएगा मस्टर्ड और डब्ल्यू से तुम्हारा हो जाएगा वीट हो जाएगा, ठीक है। अदर जो एग्जांपल है वो दैट इज़ आपकी लिन सीड्स जो है, ये भी तुम्हारे यहाँ पे कौन सी आ जाती है, तुम्हारी रबी क्रॉप्स के अंदर आते हैं। एंड अगला जो इम्पोर्टेंट है दैट इज़ तुम्हारा जैद क्रॉप। जैद क्रॉप जो सोन होती है वो मार्च में होती है और इसको मई में इसको काट दिया जाता है, ठीक है। जैसे तुम लोग देखते हो कि गर्मियों के टाइम में ही यहाँ पे ये चीज़ें आती हैं, जैसे वाटरमेलन हो गया, यहाँ पे ककम्बर हो गया, पंपकिन हो गया, मस्क लेमन हो गया, ठीक है, गोरट्स जितना भी करेला वगैरह, ये सारे तुम्हारे गर्मियों में आते हैं यार तुम्हारे, ठीक है। जो आप बोल सकते हो बीज वाले जो होते हैं ना, ये वाली जो सीज़न है, जैसे आपकी ककड़ी होगी, ठीक है, तो ये सारे के सारे तुम्हारे कब आते हैं, ये तुम्हारे गर्मियों में आते हैं, दैट इज़ मार्च और मई के मंथ के बीच में। तो ये सारी की सारी कौन सी हो जाएंगी, जैद क्रॉप हो जाएंगी तुम्हारी, ठीक है। फिर मैं अगली बात करूँ तो अगला जो है तुम्हारा दैट इज़ वो आ जाती है तुम्हारी यहाँ पे, एक सेकेंड रुकना, हाँ, फिर अगले आते हैं तुम्हारी कैश क्रॉप्स। कैश क्रॉप्स के अंदर जैसे तुम्हारे यहाँ पे जूट, कॉटन, तंबाकू, शुगर केन, तो ये तुम्हारी सारी सारी क्या है, कैश क्रॉप्स है यहाँ पे, ठीक है। तो ये था तुम्हारा आज का टॉपिक यहाँ पे। अगर आपको ये पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें, ठीक है। अगर इसका आप पीडीएफ चाहते हो तो हमारे टेलीग्राम के ऊपर जाओ, वहाँ पे इसका आपको पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा लास्ट के अंदर, ठीक है। So thank you so much, best of luck junior assistant for your tomorrow exam. और मेरा हेल्थ इशू ठीक नहीं है इसलिए यार मैं थोड़ा वीडियो नहीं बना पा रहा था, तो चलो आज थोड़ा सा फ़र्क लगा हुआ, आप देख रहे हो मेरी आवाज़ भी बड़ी सी चेंज चेंज सी आपको लग रही होगी, so I am really sorry यार।